Good evening everyone, I hope you are doing well. आप सब अपना और अपनी फैमिली का ख्याल अच्छे से रख रहे होंगे। आज की क्लास में हम जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम्स में पूछे गए हैं उनको लेकर आए हैं, जिनके चांसेस आगे के आने वाले एग्ज़ाम्स में भी काफ़ी हाई हैं पूछने के। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है unesco, जिसकी फुल फॉर्म है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. इसका फॉर्मेशन स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर आपका पेरिस फ्रांस में है। यह United Nations Economic and Social Council की पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। unesco की parent organisation United Nations Economic and Social Council है। आपने अभी पता है कि T20worldcup हुआ है, तो अभी उसी के बारे में जानते हैं। ICC men's T20worldcup, जिसको कि एडमिनिस्टर करता है आपका ICC, International Cricket Council. First edition आपका 2007 में हुआ था और जो अभी फ़िलहाल में लेटेस्ट हुआ है वो 2021 में हुआ है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और ओमान में। जो अभी फ़िलहाल में चैम्पियन बना है वो है ऑस्ट्रेलिया। ये आप बताइए कि उसने किसको हराकर विजेता बना है। नंबर ऑफ टीम्स जो थी 16 थी। Most successful team West Indies है, जिसने कि दो बार टाइटल जीता है। Player of the series David Warner Australia से। Most runs Babar Azam Pakistan. Most wickets ये श्रीलंका से हैं वानिंदु हसरंगा। ये आपको पता होना चाहिए। चलिए अभी ऑर्डिनेंस, आप आपको पता है कि ऑर्डिनेंस हमारे प्रेसिडेंट और गवर्नर तब लेके आते हैं जबकि पार्लियामेंट आपकी पार्लियामेंट पिक्चर में नहीं होती है। अभी ये आर्टिकल 123 और 213 के तहत उनको पावर है कि वो ऑर्डिनेंस लेके आ सकते हैं। अब आप ये बताइए कि प्रेसिडेंट किस आर्टिकल के तहत लेके आता है और आपका गवर्नर किस आर्टिकल के तहत। जो लाइफ होती है ऑर्डिनेंस की छः महीने छः वीक से ज़्यादा नहीं होती। चलिए आगे देखते हैं। आपने वेस्टर्न घाट के बारे में सुना होगा, उससे रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट कमेटी है, अभी उसको स्टडी करते हैं। वेस्टर्न घाट से रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट कमेटी जो है वो हैं Kasturi Rangan committee and Gadgil committee. अभी ये देखते हैं कि वेस्टर्न घाट में कौन-कौन से राज्य आते हैं। देखिए आपका Gujarat, Maharashtra second, third Goa, fourth Karnataka, fifth Tamil Nadu and sixth Kerala. अभी ईस्टर्न घाट्स भी देख लेते हैं, उसमें कौन-कौन से स्टेट आते हैं। उड़ीसा एक, आंध्र प्रदेश दो, तमिलनाडु तीन, चौथा तेलंगाना, पांचवा कर्नाटक। अब यहाँ पे देखिए कि आप कौन-कौन से कॉमन स्टेट हैं जो कि दोनों में आते हैं। आपका देखिए कर्नाटका दोनों में आ रहा है, और कोई आ रहा हो तो आप बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी आप जानते हैं कि हमारे संविधान में जो कि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पहली बार लागू हुआ था कुछ पार्ट उसका, और 26 जनवरी 1950 से हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं, तब से लेकर अभी तक काफ़ी संविधान संविधान में संशोधन संशोधन हो चुके हैं। चलिए तो वही जानते हैं। सबसे पहले आ, ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, seventy third constitutional amendment act उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, जो कि पंचायत राज से सिस्टम से रिलेटेड है। चौ चौहत्तरवां उन्नीस सौ बानवे हुआ, जो कि म्यूनसिपैलिटी से रिलेटेड है। आप जानते हैं कि शुरुआत में हमारे फंडामेंटल राइट्स जो थी सात थी, लेकिन बाद में उनमें से एक हटा दी गई Right to property. तो अभी उसी को स्टडी करेंगे। शुरुआत में सात थी, फिर उसको एक को हटा दिया गया Right to property को चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ अठहत्तर में, और उसको अब लीगल राइट बना दिया गया है, और वो आर्टिकल 301 के तहत रखी गई है। पहले आर्टिकल इकतीस में थी। अभी यूपी पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया था कि Right to property को कहाँ किस आर्टिकल के तहत रखा गया है, वो है आर्टिकल तीन सौ ए। चलिए रिवर गंगा, गंगा माँ की सब पूजा करते हैं तो थोड़ा इसके बारे में जानते हैं। रिवर गंगा जो ओरिजिनेट होती है वो होती है गोमुख गंगोत्री ग्लेशियर उत्तराखंड, उत्तर उत्तराखंड से। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी Conferenceofparties की मीटिंग हुई थी आपकी पहली जो हुई थी उसके बारे में जानते हैं, वो बर्लिन में हुई थी जर्मनी उन्नीस सौ पचानवे। आठवीं जो हुई थी वो आपकी दिल्ली में हुई थी 2002 में, और छब्बीसवीं आपकी ग्लासगो यू यूके में हुई है, जो कि डायरेक्टली पूछा जा सकता है। सत्ताईसवीं आपकी इजिप्ट में होने वाली है और अट्ठाईसवीं यूएई में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी जो डिफेंस सिस्टम कुछ न्यूज़ में आए हैं, इनकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। जैसे कि थार्ड, थार्ड हमारे यूएसए का है उसका ही, और एस फोर हंड्रेड रशिया का है, जिसको कि हमने भी रशिया से ख़रीदा है, और आयरन डोम इसराइल का है। जब इसराइल और फ़लस्तीन की बीच में कॉन्फ्लिक्ट चला था तब ये बहुत न्यूज़ में आ गया था। तो ये तीनों के तीनों सिस्टम एक ही है, नाम डिफरेंट है, अलग अलग नेशंस के हैं। इनकी थार्ड के फुल फॉर्म आप बताइए। ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में आपने जाना होगा, तो ब्रह्मोस जो है दो रिवर से मिलकर बनी है, नाम जो बना है दो रिवर से ले, लेके बना है, ब्रह्मपुत्र इंडिया की है और मॉस्को या फिर रशिया की है। चलिए आगे देखते हैं। आपको पता होगा कि हमारे संविधान में कुछ लाइक शेड्यूल्स में आ, कुछ स्टेट्स रिलेटेड अलग अलग प्रोविजंस हैं। तो यहाँ पे छठी शेड्यूल की बात हो रही है, जिसमें कि six schedule of the constitution provides for the administration of tribal areas in Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. मतलब कि एटीएम में मनी नहीं है, असम, त्रिपुरा, मेघालय मनी नहीं है, मतलब मिजोरम है, तो ये इन्हीं से रिलेटेड है। और इसके जो प्रोविजंस दे रखे हैं वो आर्टिकल दो सौ चौवालीस दो से लेके दो सौ पचहत्तर एक तक हैं। और जो इनका एडमिनिस्ट्रेटर करता है, चलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, एक बार नज़र डाल लीजिएगा आप। आगे देखते हैं।
अभी देखिए स्कॉर्पियन सबमरीन जो पनडुब्बी है INSVela और project P seventy five has been delivered to the Indian Navy. तो ये पता होना चाहिए कि INSVela क्या है, ये स्कॉर्पियन सबमरीन पनडुब्बी है। आगे देखिए, आपको पता होगा कि जो ओलंपिक हुए हैं उसमें अभी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बना था कि जो ओलंपिक हुए हैं उसमें रसिया ने जो पार्टिसिपेट किया था वो किस फ्लैग के नीचे किया था, आपको पता होगा, वो बताते हैं आपको। Russian athletes will be competing under the flag of Russian Olympic Committee R O C during 2021 Tokyo Olympics and 2022 Beijing Olympics. क्यों? क्योंकि वाडा ने उसको पनिश कर रखा है, ये अपना फ्लैग यूज़ नहीं कर सकते। वाडा क्या है? World anti doping agency. R O C के फ्लैग के अंडर वो खेले थे इसके एथलीट्स। अभी देखते हैं आगे, countries and territories that have been granted a malaria free certification from WHO are El Salvador 2021 में मिला है, अल्जीरिया को 2019, अर्जेंटीना 2019, पेरुग्वे 2018, उज्बेकिस्तान 2018। ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है जिसका 7 अप्रैल 1948 को फॉर्मेशन किया गया था और वर्ल्ड हेल्थ रिपोर्ट भी यही पब्लिश करती है। वर्ल्ड हेल्थ डे 7 अप्रैल को मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी 2022 में आपका वर्ल्ड कप होने वाला है फीफा, Fifaworldcup कतर में, जिसमें कि कुल मिलाकर 32 टीम खेलने वाली हैं और फीफा की फुल फॉर्म है federation international de football association. चलिए अभी क्या है इम्पोर्टेंट है, अभी देखिए लोकसभा और राज्यसभा में थोड़ा डिफरेंस होता है, वो देखते हैं। अभी लोकसभा में तीन, आ, एक ऑटोमेटिक सस्पेंशन होता है जो कि तीन सौ चौहत्तर ए के तहत एरेंट मेंबर्स जो कि जिनका व्यवहार सही नहीं होता है मेंबर्स का, उनके रिलेटेड होता है। मतलब यहाँ पे सस्पेंड नहीं करना पड़ता, अगर वो ऐसी गलती करते हैं ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाते हैं तीन सौ चौहत्तर ए के तहत, और जबकि ऐसा प्रोविज़न राज्यसभा में नहीं होता है। चलिए आज लास्ट चीज़ देखते हैं GST के बारे में। GST के आपको पता ही है फुल फॉर्म क्या है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, जिसको कि पहली बार दो हज़ार चौदह में इंट्रोड्यूस किया गया था, एक सौ बाईसवां बिल था वो, लेकिन एक सौ एकवां अमेंडमेंट एक्ट बना 2016 में और 1 जुलाई 2017 से हमारे देश में GST लागू हो गया और 1 जुलाई को हम GST डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। आर्टिकल 279 ए जो है उसके तहत GST काउंसिल फॉर्म की जाती है, जिसके चेयरमैन जो होती हैं आपकी यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर होती हैं। और GST तीन तरीके के होते हैं, जैसे कि C G S T central goods and service tax, inter state goods service tax, state goods service tax, और यही इसके आपके GST के अंदर होते हैं। आई होप कि आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर कोई डाउट या सजेशन है तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो देखने के बाद लगे कि pdf आपके पास होनी चाहिए तो आप telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर कोई सजेशन होता प्लीज़ बताएं। बाकी की प्लेलिस्ट बन रखी है, आप वो जाके सर्च कर सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए good bye, take care, thank you.